Hello friends and welcome to all in PCCLASSES. आज हम करेंगे sale versus AGGREMENT OF SALE का टॉपिक, वो भी बिल्कुल डिटेल से और एग्जाम्पल के साथ में। आपको पता है कि ये टॉपिक हमारे UGC NET PAPER_2 COMMERCE के LEGAL_ASPECTS_OF_BUSINESS unit का पार्ट है और SALES_OF_GOODS_ACT की एक सीरीज़ हमने स्टार्ट की हुई है, उसी का ही ये पार्ट है। इस चैनल पे मैं आपको SALES_OF_GOODS_ACT बिल्कुल कंप्लीट में और विद एमसीक्यू सेशन और जिस भी टॉपिक के साथ में जो भी क्वेश्चन एग्जाम में आने के चांसेस रहते हैं या प्रीवियस आ चुके हैं वो भी डिस्कस कर रही हूँ। फ्रेंड्स देखिए, हम पेपर 1 के सभी सब्जेक्ट्स जो कि कॉमन है और PAPER_2 COMMERCE को बिल्कुल डिटेल में फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यूट्यूब पर सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक उसके प्रोवाइड करवाएँगे। सो, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सभी अपडेट्स हमारे चैनल से मिलते रहें। ओके, चलिए अब फ्रेंड स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो को। देखिए, सेल और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल करने से पहले आपको ये पता होना ज़रूरी है कि सेल क्या है और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल क्या है और AGGREMENT OF SALE क्या है। सेल क्या है? जब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल से रिलेटेड सभी कंडीशंस पूरी हो चुकी हैं तब हम बोलते हैं सेल। लेकिन जब आपके सेल से रिलेटेड कोई भी condition in future date complete होगी तब हम उसको बोलते हैं AGGREMENT OF SALE, not the sale. यानी कि अभी वो कंडीशन जब फ्यूचर डेट में फुलफिलमेंट हो जाएँगी, after, after fulfilment, after fulfilment of all condition, जब सभी condition in future date complete हो जाएँगी तब आपका वो जो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल है वो कंप्लीट हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा AGGREMENT OF SALE से, यानी आपका AGGREMENT OF SALE contract of sale हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, आई थिंक आपको इन दोनों में बेसिक डिफरेंस पता चल गया होगा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं इनके डिफरेंस को। देखिए, sale versus AGGREMENT OF SALE क्या है? जैसा कि मैंने पहले बताया, सेल में सभी जो कंडीशन है वो फुलफिलमेंट हो चुकी है तो ये आपका एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट है, जबकि AGGREMENT OF SALE में अभी कंडीशन फुलफिलमेंट होनी बाकी है तो ये आपका एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट है। ठीक है, सेल क्या है? ओनरशिप ऑफ गुड्स है, वो एट द टाइम ऑफ जब आपका कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है तब सभी कंडीशन फुलफिलमेंट हो चुकी है तो ओनरशिप है वो at the time of contract ही किसके नाम पर हो जाएगी, किसको ट्रांसफर हो जाएगी, बायर को। जबकि AGGREMENT OF SALE में ओनरशिप है वो अभी ट्रांसफर नहीं होगी, after fulfilment of the all condition on later date buyer के नाम पर ट्रांसफर या बायर को ट्रांसफर हो जाएँगी। फिर थर्ड है राइट टू यूज। अब देखिए, सेल में मैंने सभी कंडीशन फुलफिलमेंट की है सेलर के साथ में, I am the buyer and seller के साथ में मैंने सभी कंडीशन फुलफिलमेंट कर ली है, कर ली है, ओनरशिप मेरे नाम पर हो चुकी है, तो अब उस गुड्स को मैं किसी भी मैनर में यूज़ कर सकती हूँ बिकॉज मेरे पास में क्या है, right in rem jus in rem है। मीन्स अब वो गुड्स मेरा है और पूरे वर्ल्ड्स में से कोई भी पर्सन उठकर अगर आता है और बोलता है ये गुड्स मेरा है तो ये ठीक नहीं है, क्योंकि राइट इन रेम क्या बोलता है कि जब बायर ने वो गुड्स का ओनर है तो उसको ये राइट मिला है और वर्ल्ड से चाहे कोई भी पर्सन है, right against the whole world उसको ये मिला है। कोई भी पर्सन अगर उठकर आता है और बोलता है कि ये गुड्स मुझे दे दो तो ऐसा नहीं होगा, वो गुड्स अब पूरा बायर का है, बायर की इच्छा है वो उस गुड्स को कैसे भी यूज़ कर सकता है। जबकि AGGREMENT OF SALE में अभी कंडीशन ही फुलफिलमेंट नहीं हुई है, अभी ओनरशिप ही बायर के नाम पर ट्रांसफ़र नहीं हुई है, तो क्या अभी बायर को राइट है कि वो उस गुड्स को यूज़ कर ले? नो। तो चलिए इसको एक एग्जाम्पल के साथ में करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आप क्या हो? आप हो बायर, मैं क्या हूँ? सेलर। ठीक है, आपने मुझसे गुड्स लिया, आपने बोला मैम ये आपकी वॉच है, क्या मैं इसको परचेज कर लूँ? मैंने बोला हाँ कर लो। आप बोले कितने की? मैंने बोला 500 की। आप रे-, रेडी हो गए पे करने के लिए, बट आप बोले रुकिए मैम, अभी मैं इसको नहीं करता परचेज, पहले मैं मेरी फैमिली को दिखाऊंगा, देन मैं इस गुड्स को परचेज करूंगा, पहले मैं मेरी फैमिली को दिखाऊंगा तब आपकी वॉच मैं परचेज करूंगा। मैंने बोला ठीक है। आप बोले मुझे 2 दिन का वक्त की दीजिए मैम, फिर मैं आपको ये, अ, गुड्स की जो पेमेंट है वो कर दूंगा, इस वॉच की पेमेंट कर दूंगा। मैंने बोला ठीक है। तो क्या आपको इस गुड्स की ओनरशिप मिल गई है? नो। क्या आपने मुझे प्राइस पेमेंट कर दी है? नो। क्या मैंने आपको डिलीवरी की है? नो। तो क्या आपने इस गुड्स के रिगार्डिंग सभी कंडीशन फुलफिलमेंट कर ली है? नो। और हमारा सेल और AGGREMENT OF SALE का जो बेसिक डिफरेंस पॉइंट था वो क्या था? कंडीशन। तो यहाँ पर सभी कंडीशन ही फुलफिलमेंट नहीं हुई है, तो ये क्या है आपका? सेल नहीं है, AGGREMENT OF SALE है। तो क्या आप उस गुड्स को यूज़ कर सकते हो? नो मैम, यस। ठीक है, आई थिंक आपको ये टॉपिक अब क्लियर हो गया होगा। ठीक है, देखिए फिर है बायर डिफ़ॉल्ट। अगर आपका जो बायर है वो डिफ़ॉल्ट कर देता है, जब हमने क्या किया था SALES OF GOODS ACT की फर्स्ट वीडियो डिस्कस की थी, तब हमने पढ़ा था कि क्या होगा, SALES OF GOODS ACT 1930 ये मानता है कि गुड्स की जो, अ, पेमेंट है वो गुड्स नहीं होनी चाहिए, वो प्राइस में यानी कि होनी चाहिए, प्राइस मस्ट बी पे होना चाहिए। और प्राइस किसके फॉर्म में होना चाहिए? मनी की फॉर्म में, या तो 50% ऑफ मनी और 50% गुड्स की फॉर्म में। ठीक है, बट बट अगर बायर इस बात का फ़ायदा उठाकर ओनरशिप अपने नाम कर लेता है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल में, जबकि अभी उसने पेमेंट है वो नहीं की और पेमेंट इन फ्यूचर डेट वो करेगा, क्योंकि सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट ये मानता है कि इमीडिएटली पेमेंट करना ज़रूरी नहीं है, प्राइस पे करना, प्राइस डिसाइड हो चुका है और इन फ्यूचर है वो बायर पे कर सकता है। तो जो सेलर है वो क्या कर सकता है, सेलर के पास में ये राइट है कि वो सू कर सकता है उस गुड्स को, उस गुड्स के रिगार्डिंग बायर पर सू कर फाइल कर सकता है, केस फाइल कर सकता है, ठीक है, बायर के अगेंस्ट सूट फाइल कर सकता है। का कहने का मतलब क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हुआ था, सेलर के पास में प्रूफ है, वो बायर से क्या कर सकता है, अपना पैसा वसूल कर सकता है। जबकि एग्रीमेंट ऑफ सेल में अभी क्या हुआ है, अभी जस्ट, जस्ट अभी एग्रीमेंट हुआ है, अभी सेल नहीं हुई है, इन फ्यूचर वो सेल होगी। मान लीजिए उसी एग्जाम्पल में आप मेरी वॉच अपने पेरेंट्स को या अपनी फैमिली को दिखाने के लिए लेकर गए और उस बीच अगर आपसे वो वॉच गिर कर टूट जाती है, मीन्स वो वॉच नीचे गिर जाती है या फिर उसका जो ग्लास है वो आपसे टूट जाता है, तो क्या मैं आप पर उस गुड्स के प्राइस के लिए केस फाइल कर सकती हूँ? आप बोलोगे नो मैम, क्योंकि आपने बोला सभी कंडीशन फुलफिलमेंट नहीं हुई है यहाँ पर, तो ये तो एग्रीमेंट ऑफ सेल हुआ, सेल नहीं हुआ, यस आप ठीक हो। तो फिर मैं अपने नुकसान की भरपाई कैसे करूँ, मैं आपसे क्या लूँ? आप बोलोगे मैम आप सिर्फ हमसे ग्लास के या जो जितना भी डैमेज हुआ है उसके लिए केस फाइल कर सकते हो हमारे अगेंस्ट, आप हमसे पूरे 500 के लिए जो केस फाइल है वो हमारे अगेंस्ट नहीं कर सकते। Yes you are absolutely right, मैं सिर्फ आपसे डैमेज है वो ले सकती हूँ। ओके चलिए नेक्स्ट है आपका फिफ्थ पॉइंट। फिफ्थ पॉइंट क्या बोलता है, लॉस और डैमेज। इसको भी हम एक एग्जाम्पल के साथ में अच्छे से डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स। देखिए ये क्या बोलता है कि लॉस और डैमेजेस हैं वो कैसे ट्रांसफ़र होंगे जिस पर्सन की, एक बात हमेशा याद रखिएगा, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में जिस पर्सन के पास में ओनरशिप है लॉस भी उसी का ही होगा, ठीक है। तो सेल में ओनरशिप किसकी है, बायर के पास में, तो लॉस किसका होगा, बायर के पास होगा, चाहे, चाहे बायर को गुड्स की डिलीवरी की हो या फिर नहीं की हो, चाहे गुड्स की डिलीवरी की हो या फिर नहीं की हो, यानी कि चाहे बायर को डिलीवरी की हो या नहीं की हो। अब इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए सेलर और बायर के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हो गया, बायर और सेलर के बीच में कॉन्ट्रैक्ट साइन हो गया, बायर ने सेलर को पेमेंट कर दी, सेलर बोलता है अब ये गुड्स आपका, आप इसके ओनर, आप इस गुड्स को ले जाइए, मैं आपको डिलीवरी दे कर देता हूँ इस गुड्स की। बट बायर बोलता है रुको रुको सेलर, अभी मेरे घर में कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है, तो अभी इस गुड्स को मैं आफ्टर टू एंड थ्री डेज लेकर आपसे जाऊँगा। सेलर बोला ठीक है, आपका गुड्स है, चाहे आप जब भी ले जाइए, अब ये गुड्स आपके, अ, ओनरशिप के अंडर में मेरे पास में रखा है। आपने बोला ठीक है, हम करते हैं ऐसा जनरली, ठीक है। फिर अगर उस दौरान, अगर उस दौरान वो गुड्स सेलर के पास में पड़ा है और सेलर की शॉप में आग लग जाती है या आपका जो गुड्स है वो किसी भी कारण से डैमेज हो जाता है या फिर उसका कुछ पार्ट है वो टूट जाता है, तो आप दौड़े दौड़े गए सेलर के पास में, मैंने आपको पेमेंट दी है, गुड्स मेरा है, ओनरशिप मेरी है और मेरा गुड्स ख़राब हो गया, मैंने आपके पास रखा था, ठीक है, लॉस हो गया मुझे इतने का, तो आप मेरी पेमेंट दीजिए मेरे गुड्स की। सेलर बोलता है सुन भाई बायर, मैंने क्या बोला था डिलीवरी ले जा, तूने क्या बोला नहीं मेरे घर कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है, मैं तीन या चार दिन के बाद डिलीवरी लेकर जाऊंगा, ये बोला सेलर ने। बायर बोला यस मैंने बोला था, और ओनर कौन है भाई? बायर बोलेगा मैं। तो सेलर बोलेगा तो आप तेरे को पता होना चाहिए कि सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट क्या बोलता है कि जिस जो भी ओनर होगा लॉस भी उसी का ही होगा, तो तू ओनर है तो लॉस तेरा होगा, because तूने बोला था डिलीवरी अपने पास आप रखिए थोड़ी देर के लिए मेरा गुड्स, आफ्टर that जब मेरे घर में कंस्ट्रक्शन वर्क पूरा हो जाएगा तब मैं उस गुड्स की डिलीवरी ले लूँगा। समझ में आया आपको? जबकि एग्रीमेंट ऑफ सेल क्या बोलता है आपका, एग्रीमेंट ऑफ सेल में अभी ओनरशिप ट्रांसफ़र ही नहीं हुई है, तो ओनरशिप के अकॉर्डिंग हम क्या बोल सकते हैं कि, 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 कि जो लॉस है वो किसका होगा, ओनरशिप अभी भी एग्रीमेंट ऑफ सेल में किसकी है, किसके पास है, सेलर के पास में है, तो ओनरशिप जिसके पास में लॉस भी उसी का, तो जो लॉस है वो किसका होगा, सेलर का होगा। फिर है six point, the seller is declared insolvent. देखिए सपोज आपने और बायर यानी कि सेलर और बायर के बीच में क्या हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हो गया, ठीक है। और आपने बोला कि आठ तारीख को मेरे घर में डिलीवरी कर दीजिएगा सेलर को, और कॉन्ट्रैक्ट हुआ था आपका पाँच तारीख को, ठीक है, किसी भी मंथ की ले लीजिए, पाँच तारीख को हुआ, ठीक है।
और बिफोर द डिलीवरी, यानी उस गुड्स की डिलीवरी से पहले ही आपने पेमेंट वगैरह सब कुछ कर दिया था, सभी कंडीशन सेटिस्फाई हो चुकी थी, सेलर इंसॉल्वेंट हो गया, दिवालिया हो गया, ठीक है। आप गए आठ तारीख को सेलर के पास कि मुझे गुड्स दे दिए, सेलर बोलेगा मैं तो दिवालिया हो गया, मेरे ऑफिशियल, ऑफिशियल रिसीवर या ऑफिशियल असाइनी के पास जा। आप भागे भागे गए उसके ऑफिशियल असाइनी के पास में, आप बोले कि मुझे तो मेरा गुड्स चाहिए, मैं उस गुड्स का ओनर हूँ, ठीक है। बिकॉज सेलर और ऑफिशियल असाइनी आपको गुड्स देने से मना या इनकार नहीं कर सकते, क्योंकि आप उस गुड्स के ओनर हैं, तो आपको वो गुड्स लेने का राइट है। तो आप गए उसके ऑफिशियल रिसीवर के पास में, ठीक है। आपने क्या बोला कि भाई मेरा गुड्स दे, रिसीवर बोला नहीं देता। आप बोले सुन भाई, हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हो चुका है, मैं क्लेम कर सकता हूँ तेरे अगेंस्ट अगर मुझे गुड्स नहीं मिला तो। बिकॉज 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 यहाँ पर वही हमारा राइट इन रैम या right against the whole world जो कि बायर को मिला हुआ है वो आ जाता है। तो बायर बोलेगा I am the only owner of that goods, so आपको ये गुड्स को मुझे देना ही होगा because he is the legal owner of that goods. तो यहाँ पर जो बायर है वो सेलर के अगेंस्ट क्या कर सकता है, वो के केस फाइल कर सकता है और अपने गुड्स को है वो ले सकता है। फिर है आपका AGGREMENT OF SALE। AGGREMENT OF SALE में क्या सभी कंडीशन फुलफिलमेंट हुई है? नो। तो buyer has not right to claim the goods in the event of insolvency of seller, यानी कि बायर है वो ये कहकर कि मैं आफ्टर टू एंड थ्री डेज जब मेरी फैमिली को गुड्स पसंद आ जाएगा मैं आपसे ले लूँगा, ये कहकर गुड्स लेकर आया है और इसी बेस पर क्या हो गया है, इसी बेस पर वो क्या कर दिया है, जब उस डेट पर वो गुड्स को लेकर गया वापस सेलर के पास में और ये बोला कि मेरी फैमिली को भी पसंद है, मैं प्राइस से भी सेटिस्फाई हूँ, चलिए अब AGGREMENT OF SALE को सेल में कन्वर्ट करते हैं। तो सेलर क्या बोला, अब तो मैं इंसॉल्वेंट हो गया। तो बायर बोला भाई मुझे डैमेज हुआ है या फिर मुझे कोई भी नुकसान हुआ है तो मैं तेरे पे क्लेम करूँगा। तो सेलर बोलेगा ना भाई ना, तू मेरे पे क्लेम नहीं कर सकता क्योंकि हमारे बीच में AGGREMENT OF SALE हुआ था, सेल तो हुई ही नहीं थी। तो यहाँ पर सिंपल बात ये है कि यहाँ पर जो राइट टू क्लेम है वो राइट नहीं है बायर के पास में, क्योंकि अभी AGGREMENT OF SALE हुआ था। सेवन्थ पॉइंट क्या बोलता है, अब ये सिक्स पॉइंट तो था सेलर अगर इंसॉल्वेंट हो जाता है, बल्कि सेवन्थ पॉइंट क्या बोलता है, अगर बायर इंसॉल्वेंट हो जाता है, यानी कि जब पेमेंट का टाइम आया तो बायर बोला मैं तो इंसॉल्वेंट हूँ, तो सेलर क्या बोलेगा, सेम जैसे बायर गया था सेलर के ऑफिशियल रिसीवर के पास में, तो सेलर जाएगा बायर के ऑफिशियल रिसीवर के पास में, ठीक है। सेलर क्या बोलता है बायर के ऑफिशियल रिसीवर के पास जाकर कि ये गुड्स आपके जो बायर हैं उसने मुझसे लिया था और ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, बट प्राइस उसने बोला था कि मैं आफ्टर सम डेज पे करूँगा और इतना प्राइस है आप मुझे दीजिए। तो ऑफिशियल रिसीवर बोलेगा कि ठीक है हम आपको दे देंगे। और क्या कर सकता है सेलर के पास में राइट है कि सेम वैसे ही जैसे आपका बायर है वो क्लेम कर सकता था गुड्स को, सेम यहाँ पर सेलर है वो क्लेम किसको करेगा, प्राइस को। सेलर किसको क्लेम करेगा, प्राइस को, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हुआ है। अब क्वेश्चन ये है कि क्या प्राइस फुली पेमेंट होगा या पार्टली। तो देखिए जो आपका जो आपका ऑफिशियल रिसीवर है बायर का, वो ये बोल सकता है कि अगर मेरा बायर आपको फुली पेमेंट दे सकता तो वो इंसॉल्वेंट ही क्यों होता, यानी कि वो इंसॉल्वेंट है तो वो फुली पेमेंट तो नहीं दे सकता, वो यहाँ पर आपको पार्टली पेमेंट दे देगा। तो इस केस में जो सेलर है उसको पार्टली पेमेंट से ही क्या करना पड़ेगा, संतोष करना पड़ेगा, यानी कि यहाँ पर पार्टली पेमेंट करने का भी राइट है किसके पास में, बायर के पास में। आप ये नहीं बोल सकते कि क्यों भाई मैं पार्टली पेमेंट नहीं लूँगा, आप मेरा गुड्स वापस कर दीजिए। क्यों? क्योंकि ओनरशिप किसकी हो चुकी है, बायर की। तो भाई गुड्स तो सेलर को मिलने से रहा, बट यहाँ पर पार्टली पेमेंट है या फुली पेमेंट है वो हो सकती है सेलर को, और पेमेंट के रिगार्डिंग क्लेम फाइल हो सकता है। बट अगर क्या है, अनपेड सेलर है, अगर अनपेड सेलर है तब क्या है, तो देखिए अगर अनपेड सेलर है तो यहाँ पर तीन राइट हैं वो हमारे सेलर को मिलती है। सेम यही, ये भी तो अनपेड ही था, ठीक है, बट यहाँ पर केस क्या था, बायर इंसॉल्वेंट हो गया। और ये जो केस मैं आपको बता रही हूँ ये क्या है कि अगर आपका सेलर क्या है, अनपेड है और बायर इंसॉल्वेंट नहीं हुआ, तो तीन राइट है, क्या क्या, रिटेन, रिटेन, रीगेन, समझ लीजिएगा इसको रिटेन को, ठीक है, ये एन आगे आ गया है, और रीसेल करने का। और इन राइट्स को हम हमारे राइट ऑफ अनपेड सेलर जो कि एक टॉपिक मेंशन है उसके अंडर में तीनों जो राइट है उनको डिस्कस करेंगे बहुत ही अच्छे से। ओके फ्रेंड्स, चलिए देखिए अब आपका लास्ट जो पॉइंट है वो क्या है, if the seller defaults in delivering the goods to the buyer. अगर सेलर है वो गुड्स डिलीवर करने में डिफॉल्ट कर जाता है। अब इस पॉइंट को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिएगा। देखिए देखिए अब यहाँ पर क्या हुआ है कि सेलर और बायर के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हो गया, सभी चीज़ें हो गई, यहाँ पर सेल का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, ठीक है। बट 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 क्या हुआ कि सेलर ने अभी डिलीवरी बायर को नहीं दी है, वो कुछ दिन बाद डिलीवरी दे देगा। या फिर उसी एग्जांपल में हम चलते हैं कि उसने कहा मेरे घर कंस्ट्रक्शन का वर्क चल रहा है और डिलीवरी मैं आपसे दो तीन दिन बाद लूँगा। तो इस दो तीन दिन के बीच में अगर सेलर वही सेम गुड्स किसी थर्ड पार्टी को दे देता है, किसी थर्ड पार्टी को दे देता है, तो बायर है, बायर के पास में क्या राइट है? बायर के पास में राइट है कि वो इस थर्ड पार्टी के अगेंस्ट भी क्या कर सकती है, केस फाइल कर सकती है और अपना गुड्स वापस ले सकती है, क्योंकि यहाँ पर बायर को मिला है राइट इन रैम और यहाँ पर उसको राइट है अगेंस्ट द होल वर्ल्ड कि पूरे वर्ल्ड में से कोई भी पर्सन उठ के आए तो उसका गुड्स नहीं ले सकता, क्योंकि वही क्या है, ओनली ओनर है, उस गुड्स का क्या है, ओनली ओनर है। बट यहाँ पर अगर थर्ड पार्टी ने प्राइस वगैरह सब पे किया है अच्छे से सेलर को और वो बोनाफाइड है, बोनाफाइड मीन्स उसका कोई भी कसूर नहीं है, वो क्या है, निर्दोष है, इनोसेंट है, उसको नहीं पता, तो यहाँ पर बायर है वो थर्ड पार्टी से अपना गुड्स वापस नहीं लेगा। यहाँ पर फिर बायर है वो अपना जो, अ, केस है वो कोर्ट में, अ, लेकर जाएगा और सेलर के अगेंस्ट है आगे प्रोसीजर है वो अप्लाई करेगा। ओके, और इसी केस में AGGREMENT OF SALE में तो अभी सेल हुई ही नहीं, खाली एग्रीमेंट हुआ है, तो buyer can sue for damage only, यानी कि बायर है वो उसको अगर नुकसान हो गया, उसने सेलर से क्या कर लिया, डील कर लिया कि ये गुड्स मैं आपसे पर्टिकुलर इस डेट पर है वो ले लूँगा और ये सब चीज़ें से मैं सेटिस्फाई हूँ, यानी इन फ्यूचर डेट हम AGGREMENT OF SALE को सेल में कन्वर्ट कर लेंगे। और इस बीच सेलर को ये विश्वास नहीं था कि क्या पता ये बायर मुझसे ले या ना ले, तो वो किसी अदर कस्टमर को वो गुड्स बेच देता है। तो इस बीच जो पहले वाला बायर है अगर उसको नुकसान हो जाता है इसकी वजह से कि उसने यानी सेलर ने वो गुड्स किसी थर्ड पार्टी को दे दिया है, तो वो क्या उस नुकसान के लिए बायर के सेलर के अगेंस्ट केस फाइल करेगा या फिर प्राइस के अगेंस्ट। तो यहाँ पर सिर्फ जो वो बायर है वो can sue damage only in the case seller defaults in delivering the goods because owner of the goods is seller, क्योंकि यहाँ पर ओनर कौन है, सेलर है, तो सिर्फ डैमेज डैमेज ले सकता है बायर। ठीक है, आई थिंक आपको ये जो टॉपिक है वो एग्जाम्पल के साथ में अच्छे से कवर हो गया होगा। Okay, thank you so much. Please like, share and subscribe. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप अच्छे अच्छे कमेंट भी कीजिएगा और अपने वो सभी फ्रेंड्स जो कि UGC NET की प्रिपरेशन कर रहे हैं या बीकॉम में हैं, क्योंकि बीकॉम सेकंड में बीआरएफ में भी हमारा SALES OF GOODS ACT है, उनके साथ में ये वीडियो को शेयर कीजिएगा।
ओके, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब कर कीजिएगा हमारा channel classes. Thank you so much, thanks for watching guys.